पिछली बार हमने देखा था राश्ट्रपती की सक्तियों में वीटो की शक्ति इसका मत्तबर राश्ट्रपती किस तरीके से विधाईका को या कारिपालिका को नियंतिर्थ कर सकता है यह बाकाइदा राश्ट्रपती की वीटो शक्ति में देख जाती है इसके लाव अगर कि शक्ति गैए कि भूंस अब जरह देखना इसा राशपति की कारिवएक की शक्तिया है को जा पॉइब जानते हो कारिवाली की शक्तिया संभीधान केएक भूकरश सब्सक्राइब राश्पति की सबसे बढ़े कि शक्ति पाइंट में प хорошо प्रणारमंतरी के अर्णार मंत्रियों की न्यूक्ति करेगा तो प्रधार मंत्री के परामर्स पर रश्पती अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा इसके लावा आप लेखो दोस्तों रश्पती के अलावा यह प्रधार मंत्री परिश्द का एपॉइंट्मेंट तो रश्पती का सबसे मात्मूर है प्रश्पती प्रधान मंत्री के नियुक्ति करेगा लेकिन आप देखो दोस्तों सलसदी साशन की परंपरा देखो प्रश्पती प्रधान मंत्री के नियुक्ति करेगा लेकिन आपको दियान रखने के है कि वही बक्ति प्रधान मंत्री बनेगा जिसे लोग सभा का विश्वास प्राप्त हो पाद ध्यान देने की है लोग सभा का सदर से हो जरूरी नहीं है लोग सभा का विश्वास प्राप्त हो पर हमारी हाथ तो मनमोहन सिंह रास्तभा से थे देवी कोड़ा रास्तभा से थे तो कहा भी बी हमी नरसिंग हा रहा हो जब और टार मंतिरी करूपि्समी मों सकता है पूंछोंगे दोस्तों प्रधार मंतिरी कहा से आना चाहिए इंग्लेंड की परंपराई यह हैं कि जो प्रधार मंतिरी होता है वो हमेसे common Sabbath का अधे या नहीं बदली di और है हमार यह परमपरा नहीं है इसे अधे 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 गाय। को देखे को म्हांत परमपरा को दिखो कि यह लोग सभा कर नहीं होता है और हमारे हैं ऐसा भी हुआ है अब आप देखो कई बार ऐसा होता है प्रदार मंत्री के नियुक्ति में कई राश्पती की विवेका प्रियूग हो जाता है इस बात को फिर ध्यान से आपको दिया दिला रहा हूं संविधान राश्पती के किस सकते हैं विवेका धीन होगी वेवहर में वेवहर में कई बार राश्पती अपने विवेका प्रियूग कर सकता है और खास तोर पर इसी कंडिशन ने अब आज की रेट में तो मोधी को वीजेपी को 300 ज्यादा सीट मिल गई और एलेक्शन ही मोधी के नाम पर हुआ तो यहा मारती जन्ता पार्टी सबसे बड़े दल के रूप में अगई लेकि उसके पास बहुमत नहीं था और सईयों की बात थी कि उस समय प्रधार मंत्री किसको ने प्तिया जाए इसमें बड़ी मारा मारी हुई और राश्पती ने हमारे हां अटल विहारी बाश्पई को प्रधा कि यह राश्पती का विवेक की शक्ति है कि विवेक अपनी सम्मेदानिक मर्यादाओं की अंतरगती पालन करता है क्योंकि सम्मेदान के वली लिख रहा है कि राश्पती प्रधार मंत्री कि नुद्टी करेगा इसका यह मतलब न माना जाए कि राश्पती आम बेक्त की नुद्ट कर देगा ऐसा नहीं कहा जाए क्योंकि राश्पती ने और एक बाड़ और वे एक्जामपल है और सबसे दिलसेस्ट एक्जामपल था बाता है जब नील में संजी उरेड़ी राश्पती थे उस समय मौरा मौराजी दिसाई के खिलाब अविसास वस्ताव आ गया और त्यागपत्र दे रिया उन्होंने उसके बाद चोधरी चरण सिंग मौराजी भाई दिसाई के पास गए बड़ी सीर नहींता थे चोधरी चरण सिंग ने कहा मौराजी भाई मैं लोक सभा में अपना चोधरी चरण सिंग ने राश्पती नीलम संजीय और 검ra से कहा और वहां पे अंध्रा गुर्य क्थे नाम किया लोग मां के नाम लें नहीं ने ने नम संजीय और टिối तो, उन्हों नराश्पत्ती को आस्वाशन दिया, कि हम तो भूमत तो सिद्ध कर देंगे, हमें आप परणाबमत्री बना दिया, निलंसे अंजियोरेटि ने किया, चौध्री चौध्री चौण ने सिंह को परणाबमत्री बना दिया, लेकिन दोस्तों, हकिकत की बात यह है, क यह दो मेने बाद राश्पती ने का वे सदर में जाकर विस्वास वरस्टों कर दो तो चोधरी सब ने का विस्वास बो तब तो सिद्द्र कर दें और यह पाद जैसे पता चलिए च्छी मनना नाम पहुँँच गया कि चौदरे चरण सिंग ने पहुमस सिद्धन कर पार ये ये रिखार जिख सिंग के बाद जग जीवर नहीं दिया क्योंकि उसके बाद निलम संगे ने कहा अब आप चौदरे चरण सिंग जी आप ही प्रधानम्स न्यूγरूप ने टिब तक बने रहे हैं जब अगला चुना और यादर रखो जो निरवाचन की तित्थ की गोषणा के बाद जो प्रणार मंतरी हो मंतरी परशध हो उस यह को तो कहते है काम-चलाओ सरकार केर टेगर गॉर्मनेंट काम-चलाओ सरकार का मतलब ऐसी सरकार जो कोई विदी काम सरकार कामने कोई excitable कामने की लिए संभिनान बने गाने कोई नई knitी बने की नेन क्या होगा रोज रोज कि प्रशाशने प्रशाशन्हें काम के सव्झालन सरकार कामने कि करें तेकर गौउद्मनेंट अब दिरह देखो, अब इसका मतलब भी प्रधार मंत्री की सबसे बढ़ी शक्ति है, कि प्रधार मंत्री राश्पती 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 की नियुक्ति करेगा, मंत्री की नियुक्ति करेगा, लेकिन आपको ध्यान दिला दे, प्रधार मंत्री राश्पती के प्रसाद परिंतकाम नहीं करता है, मंत्री राश्पती के प्रसाद परिंतकाम करते हैं, तो धार मंत्री को हटा सकते हैं लोग सबा, मंत्री को हटा सकते हैं राश्पती, लेकिन आपको यह विया दिला दे, कि मंत्री उसके लामा अन्ने, जैसे कि हमारे हाँ राज्यपाल की न सरकारी मामलों को देखता है उसे महानियाइबादी कहते हैं यह राश्टपती के दौर नित होते हैं और राश्टपती के प्रसाद परियंद तक अपना पदारण करते हैं कि राश्टपती के प्रसाद परियंद प्लेजर तक अपना पदारण करते हैं इसका मतब राश्टपती के नियुक्तियां भी किसम किये हैं पहली स्रणडी में नियुक्तियां और इसलिक आप जाता है राश्टपती कारेभारी के शक्ति हैं उसे में थोड़ी सीमित मामले हैं कि अब महानयागदी कौन बनेगा राज्यपाल कौन बनेगा उसमें तो प्रसीरिन के सिंगनेजर जादा होते हैं नेदोस्तों कई बार आप देखोगे राश्टपती बड़ा कई बार पावर्फुल दिखेगा आप जानते हो केंद्री विष्विद्य याले के WC इनक्तर राश्पती करता है और सरकार के इंद्री विश्विद्याले के वाई शलांसर के नियुकते लिए रश्पतिक के पास तीन नाम भेजती है और रश्पतिक पास इतना दिकार है कि तीन नाम में से एक नाम को इस विकार करें या चौथा नाम को लिख कर उसको टिकर सकता है तो जोकास मेरा भी राश्टपती एक साथ कोई पर्चे होता है राश्टपती को ऐसा हलकिम नहीं लेना दोस्तों अम्रित अध्यान में घुमना तो राश्टपती काम हई है राश्टपती कही बार वड़ी इपनी शक्तियों का प्रयूकर देता है इसका मतलब है कि मेंसा मंतरि-परश्ट के मुखिया थे क्या राश्टपती छोदी चड्रण सिंग इसका बहुता थे बुप कुटेन हैं। क्योंकि जो मंत्रि-परश्ट इसका में बिस्वास सदनी कर पाया वो तो सट्त हमें रहने का दिकारी नहीं है। अब काम चला हूँ है कि अगले निर्वाचन तक मंत्री परश्रत पो रखना है किसी लिए बड़ी ध्यान देने की बात है रोज दो राश्ट पर भी हमेशा मंत्री परश्रत की सलापर ही काम करेगा है जी रुपरी नहीं है संबिधान यह नहीं मनत है, बहार मैंसा हो जाता है नहले ने भी कहा है कि ऐसा नहीं होगा नहले से पुछा गया भाई화 यह बताओ रामजवाया ़ेस्में नहले से पुछा गया कि यह बताओ ऐसे माम रोमें आप क्या करोंगा तर्व आपको क्या लगता है सरकार काम चलाव सरकार में क्या फरक है किकार कोई फरक नहीं है सदिक्षा नहीं बनेगा नहीं कोई नहीं पॉलसी बनेगी नहीं काम कामचलाओ सरकार निया समिनान सवन सुदन नहीं ला सकती। कामचलाओ है इस काम मतलग है आप बने रहें अगले लोग सवा चनाओते। इसी दिए कई बार देखते हैं राश्ट्पति अपने श्रक्ति का प्रयोग कर लेता है यह दिए गटबंदन सरकार है तो दूसरे आप देखेंगे राश्ट्पति और क्या काम करता है और कौन से नियुक्तिया है राश्ट्पति नियुक्ति करता है संह另外 के कि अध्यक्यो सदस्षिक अध्यो सदस्षिक Phillip भी राष्वाथि करता है, इतना ही नहीं है। मेले श्वह ही उस्पार्थाषि कोछओ बहु राष्वाद्स हमस्थाओं का भी पनाठी करता है, जो संभिधान में है, उसंभिधान थे तर는 तो जैसे कि अब दिखेंगे कि माना अधिकार आयोग के अध्यक्ष्ण वह यह तो संभिधान में नहीं है माना अधिकार आयोग के अध्यक्ष्ण सुचना आयोग यह नहीं Central Information Commission इंद्री सुचना आयोग के अध्यक्ष्ण के अध्यक्ष्ण सुचना आयोग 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 के अध्यक्ष्ण सुचना जब बुच्छतम नयाले की अनुसरशा हो और देख सकते हो इसका मतलब हमारे समिनानमे सभी प्रकार के पद का मतुग जैसा नहीं है राश्वत के प्रसाथ परिंद का मतलब है। जेने अपने पास से नाने की कारण मतानाही भी प्रेदानु समीधान में सभी और अपने पास से राश्वत को जैसा क producto चत्व नयाले की अनुसरशा हो और विखतम नियाले की अनुसरशा की भात की गई हैे। इसका मतलब है कर अच्छतम नयाले करणी अज़न्षा ली जाएगी. चरिखने अच्छतम मैंने करणी उन्षा के बाद इस इपसे हटाएगा, ये बत अपने आपने दिआन में रखना की है. तो यह दूसरे संटी की निव्क्ति हो गई है अब देखोगे जिसी संटी है जिसा संटी है अभी हमारे संबिदाने महत ऑन कितना जिवर जच्छे के अन्पेलेंस बना रखा है दोश्ति इसे का भी आता है इसे थो नियंतर नौं संत्रुण कार्य पालिका दुश्षक्तिकों इन्तृत करती हैं यही नियोने स्थे का कि यह ilor धिट अभर्छर्य कि संब्धान यही नियृ इन्तृत अलगों टूले इजकल एलमस कियोंके करी П 對 fel लेज जो सरकार से ब dental है जो सरकार के अधिन नहीं सकती है प्रसाथ परित्वल है वह पदें सरकार के दिन काम करते हैं। यह पदें संग लोग से वा अप्रिल चाहिए। संग लोग से वा सरकार के दिन दुश्व जाएगा तो तब फिर गधियान इस पक्ष नहीं होगी। और हमारी ने कवर भी प्राउधान है। राज लोग सेवह आयोगा के नियूपती राज यपाल करता है यह जी चैतरिक नियालिकरइस रजटफ्व करीगा और राश्पदी राशिचपनी नियालिकरिस प्रीषा जया वे मतलिड़ उच्जित्म नियालिकर अम्सपाल हिंगगा क्योंकि यह संस्था ऐसी है जो सरकार से फ़रा स्वायत रूप में काम करती है सरकार के धीन रहेंगे तो भरती से ही नहीं हो पाईगे सरकार के धीन रहेंगे भरती से ही नहीं हो पाईगे लेकिन हमारे हाँ तीसरे प्रकार के रश्पति के नियुक्ति है जो अलग किसम की है राश्पति के तीसरे परकार के नियुक्ति है अलग किसम की है वो कौन सी है? उच्छे तर्म नयाले के नयादीस वो है उच्छे तर्म नयाले के नयादीस उच्छे नयाले के नयादीस उच्छे नयाले के नयादीस नियंत्रक और महालिका परिक्षक तथा वो खिरिवाचन है अब याद रिखो इन्हें अपने पस से हटाने के लिए नियाले कि नहीं इन्यिया राश्ट्रक्ति नियुक्त करेगा लेकर अपने पस से तभी हटाएगा जब संस्त्र विशेश बहुमत से ऐसा प्रस्तावी पारित करे नहीं जशनत्र विशेश बहुमत से ऐसा विशेश बहुमत पारित करे तभी उस Championship को जाएगा यह बाद बड़ी ध्यान देने की है कि संसत्थ विशेज बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित करे तब ही उसे हटाए जाएगा अब विशेज बहुमत का मतलब है सद्धन की कोले सद्ध संख्या का बहुमत और उपस्थित और मद्देने वालों को दोती है इस सद्धन की संख्या का बहुमत उपस्थित और मद्देने वालों को दोती है इस सद्धन की संसत्र राष्परी को भिटा सकती है कि इसका मतलब है कि इसको हटाना मतलब आम जनता के दौरा हटाना है और आम जनता के से क्यों उटा रही है क्योंकि वो अपने सम्मेदाइं को पालन नहीं कर रहा है अच्छा यह संस्ता यह है बात को याद रख ने गए दोस्तों सरकार के बिरोज में काम नहीं करना है सरकार से स्वाइत रूप में काम करना है आपने कभी नहीं देखा हुआ उसका काम यह नहीं है लेकिन बहुत ध्यान रटने की बात है यह सहस्था है सरकार के बिरोज में बात बोलती भी है क्योंकि सरकार की विधियां खरावे कि रोल बोलना पड़ेगा और सरकार के साथ चलने लगेंगे तो लोग तंद का ढ़ाचा डह जाएगा तो वारी सम्मिधार इनमात आने क्या जिए अबर जिस शेक इंद बिलेंज बना रखें राश्पति कर विधाय का पर शेक करता है वि यह जान देने की बात है राश्पति के जो दो न्यूक्तिया होती जब राश्पति को न्यूक्त कर देता है जब पूरी दुनिया में कोई राजदूत हमारे आता है तो राश्पति के जामने अपना परश्य पत्र लेका रहता है परश्य पत्र का मतलब राश्पति एक साथ पर भाइब राष्टपति का स्वयम अस्थाकषा हibile जोस्तों रणा भाप ही जब किसी अजीको करता है और स्थांटी का स्वयम हस्थाक्षा होता है स NOW को और ने राष्टपति प्रास्भथे करता हो नकुंदाता स्थाका करता ने पॉon गत्मदाऊनियं यह पॉंइंट्बे वारंट्थे जियर के दौर अपॉइंट्मेंट्मेंट्मेंट्र नियाश पे इस्का मतलब है उच्छतमन्य श्रॅँ लेकी नियादीजिदे राजयपाल, नियों तरकम्हालिका परिक्षर का मतलब होते है इनकी निक्ति कौन करता है गrodo करेगा इन तुर भी परकिए अगाल ब्राइ अच्छी आखराय है है इसे लिए दू प्रकार को निघ्र बना देखे ये को वारण्ट वससाइन होंगी और दूसरे पर भारस सरकार का स्छी को स्पेश सिग्नेचर करेगा था का था म५ू THIS कि इस वाध Surkakar का स्वाइब है इसाइस पे अर्फ या चार कह एंग और उडप caniddag raf 166 नहीं करता कि मंद aún मांठा किसका है राष्पक्ति की कारग बाली कि नियुकती का मामLED बिदार की शस्क्ति चेляется कारग पाली के विद्वाई शक्ती क्या है श्ष्ट में विद्वाइग सब्सक्त है उतने सप्सक्ति में यह रहतने सब्सक्त पूशा जाए गार राश्टिपति तो इसा सीधा से मतलब है कि राश्परी संबेधाय को दान है, धार मंत्री परश्द घर के बच्चे हैं और राश्पती को नहीं दादा हैं, तो दोरों के बीशे में चखड़ा हो जागत मामला नहीं परेगा, शेकल बैलेंस होता रहना चाहिए, दादा बच्चों को चेक करें, अब यह नहीं कि दादा बच्चों को काम ही नहीं करने दें, अब दादा को लग गया कि बच्चों काम में अडंगा डालें तो भी दादा को अटा दिया जाएगा, लेकिन बच्चों को लग जा कि दादा के जरूत ही नहीं है, कोई बार ठीक नहीं है, मैंने तो पता चला क तो बड़ा गुझरू जब हस्तक्शेप करता है, बच्छे नाराज रते हैं, बच्छेकते हैं, आजेदी, क्था बापु सिहत नहीं है, और दो सिहत नहीं है, वहाँ देखना चाहता है जहाँ वह भूश नहीं पहुच पाया, लगातार साथ में रहता है, और प।छ ए प्रटाकी करता रहता है। ऐसे करो है। बैलेंस है कि दादा की जीजी को चाहिए कि बच्छों काम करने दे। इसे अब द्रोपदी मुर्मुख कहेंगे कि पॉलसी योवनी यह भी रिक्यों मना लिया। यहां यात्रा क्यों कर रहे हो तो यह मंत्री परश्यद कैसे काम करेगा। कि मंत्री परश्यद यह सूचे कि द्यादा की जरूती नहीं है। कोई आए नो कोई पूछेगा। हमी कान बनाए हमी हस्ताक्षर कर ले। बड़ा नहीं है। बड़ा संत्रल रिस्थापित कि आगे क्योंकि कई बार ऐसा होता है। जो निर्वाचित होता है वो तो करवड़ा भी जाता है। जनता के भावनागे नाम पर समिनान ख़ाड के पेंगते। इसे कहा भी जाता है कि इंद्रे गांदे ने जब अब इरजंसी लगा दिया तब अगरुद्दीन अली आहमेद को हस्ताक्षर कर ले मुनकी कलम काप गई थी। और भारवज़ राज आपातका लगाया है तो इंद्रे गांदे ने अगरुद्दीन अली हमें तत्वाली इंद्रे गांदी से ही कुशेंगे। या कि मंत्रियों से सलाह ली है इंद्रे गांदे ने प्रट्टि वब कहा कि आप ये मुझसे पूशेंगे। अब अगरुद्दीन अली में सब्सक्राइब कोशें पड़ गए और में नाराज मत हुई है कि मैं नाराज हो गई आपको योग नित रही थे का की सब्सक्राइब कुशेंगे। दोस्तों पॉलिटिक्स पे चले लाता है तो andar पते बीच यह भी रचे मिच व dealers आप ज yang गिदा कि दादा हर बात पो चलाते रहें तो बच्चेह में अब जर्राचाल्फर्परी नियाुकर ने European Jesus उन्हें बता दिया SARAH karmen बड़ा महत्स्तृच विश्तृब उन गार्च् legisl macro दोस्तों देखों मानना होने का मतलब श्रमा करना होता है आज कले दिप पर लोगा बड़े आकरमक हो जाते हैं क्योंकि बच्चों हाद रखना गल्ती करना माने भी सुभाव है जो गल्ती नहीं करता हो इस्वर है और हाकिक की बात ही है कई बार दोसरे गल्ती पर हम बड़े हावी हो जाते हैं ऐसा लगता हमने कभी गल्ती की ही ने इसलिए बड़ी इंट्रस्टिंग बात है की अकपर ओवीरबल िकिससें की बड़ी इंट्रस्टिंग बात ही मारक अकपर मोद्य ने पूछा वीरबल से और सभा में सब पटए थे तो अकपर ने पूछा इस हमारे दर्वारीयों पहले कोई बताए क्या किसें कभी जूठ अगबर बड़े खुश हुए है हमारे दरबारी सारे अच्छे है बीरबल नहीं खड़े हुए है अगबर ने पूछ आप तो एसे ही बैठा हुआ है क्या मतलब तुमने जुट भोला है क्या पिर बना का हमाराज हमने जुट भोला है अब एक बार तो मने जुट भोला है दुबारा मैं कहों जुट भोला है दुबारे जुट हो जाएगा जुट भोला है मैं अगबर बड़े नाराज हुए और उनका अब तुम मेरे दरबार चले जाओ तो मेरे दरबार में रहलाएक नहीं है वीर अीज़ वीर बहुँ बड़ी होश्यार व्वेक्त आफीश रिवक्ति घरबार से चलेगए ए कर भार से देले और कहीं पी उन्हेanç किसी सुनार से सुने की बाली बनावाली। दो-त्रिन मेने बाद दर्वार में आगे, महाराज देखते में बड़ी नहाराज होगे, दर्वार से हमें निकाल दिया था, तुम कैसे पिर आगे? पिर बनने लोगा महाराज मैं आपके लिए नहीं आया हूँ और आपके लिए इच्छी तुफा लाएं. अभर नै क्या है तो fah एक और सोने के बाली है उनको ने कर better और सोने की बाली सुने के बाली होता है कि जहां बोया जाता है और सोने के बाली होई उत्तिया पूरे स्टसाथ और ग offers सबोर तो बीरिवल ने का महाराजा बस एक थ्वरा सा सला आईए कि इस बाली को वही बोहेगा जिसने कभी जूट ना बोला अब दरबारी एक करके पिश्ट ने लेगे अगर जूट बोलने बाली लगाएगा दूसरी बाली होगी ही नहीं अब दरबारी करके पिश्ट गए वीरवल तो ने पहली बोल दिया था मैंने जूट बोला अंत्य में महाराजान का मैंने भी जूट बोला है थारबश्वर अब आज से दिये से दोस्तों कही बार आजकल हमारा समाज बड़ा इंटॉलरेंट होता जा रहा है और दिखो तो श् सबसे बड़ी सबैता के पहचान होती है एन आई फर आई विल मेक ओल वर्ल टाइं तो आख के बदले आख कान के बदले कान कई दिसों में इसे देंड के प्रावदान चलते हैं अब आँ मान भी है तो इसलिए आप दिखोगे श्मा की बात क्यों आती है तो आप श्मा का मत अब आप श्मा दान के बात की गई है आटिकल 161 में राचिपाल को श्मा दान के ठीक वही सकती है तो जो श्मा दान का उद्धिष है क्या है दोस्तों यह मानव दिकारों के अलूप है यह श्मा दान क्यों दिया जाता है श्मा दान का प्रयोग क्यों समीध्यान में रखा गया क्योंकि लिखा रहीक है समीध्यान में बड़ी सिंपल बात कि श्मा दान कि नयाले भी गल्टी कर सकता है कर सकता है और दूसरा दूसरा दन्ड और भी 84 दंड ही आवश्यक्ता सदीख है तो दोस्तों प्राकर्टिक नयाय का उलंगन है इसलिए हर सम्विधान में कारिपाली का कुछ हमादान की सक्ति दीगें क्योंकि दंड देने का दिकार नयले को है दोस्तों हमारे सेपरेशनओं पाओर हर दीगा पावर वेदाए का अविधी बनाएगी का उसे करेंगी को और पर और कारी पाली का उसदेंड को करेंगे जो नयाय की दंड करती है उस खेंड को शमादाने किसकती एंड है अब शमादान को इस बाहरती समयदान देखा जाए तो अनुच्छे 72 में पहली बात देखी गई है यह च्छमा कोई एक शब्द नहीं है दूसना हो च्छमादान का मतलब क्या है तरड़ की मात्रा कम कर देना तरड़ के सुरू बतल देना इस सब शमादान है शमादान कोई ए जिसे शमा करेते है उसका मतलब है व्यक्ति को सबही आरोपों से मुद कर दिया जाएगा तो सबही दंड अपने आप समाप्ष हो जाएंगे यह च्छमा का सबसे बड़ा रूप है तो व्यक्तिक सामान नागरी की तरफ अपने जीवन जीन लेगीगा यह नहीं सबही आरोपों से व्यक्तिक हो जाएंगे तो यह अपने ध्यान दिया को कभी नेयाले में ध्यान सुनी है कभी नेयाले की बात को सुनी है तो नेयाले पहले आप जानते है किसी को दंड करने के लिए पहले पुलिस किसी को चार सीट डार करती है पुलिस चार सीट राव करेगी उस चार सीट के फाइलिंग के लिंग के बाद फिर न्यालए उसको धंडित करता है अब चार सीट में आरोप लगा जाते हैं वेक्ट पर आरोप गया है उसी आरोप पर नयापली का पहले कहता दंड़ दिया है उसके बाद फिर नयाले कहेगा दंड़ की मात्रा कितनी होगी कि फिर न्याले कहेगा दंड कितना दिया जाएगा जो चमा करते हैं इसका मतलब है वेक्तिकों सभी आरोपों से हमने मुख्त कर दिया इसके अब उसके ऊपर कोई आरोप रहा ही नहीं आरोप है तब दंड दिया गया अभी छोड़ दो यार अभी क्लास कर रहे हैं तो चमा कैसे दिया जाएगा सभी आरोपों समुक्त हो जाएगा सभी दिल्ड अपने आप समुक्त हो जाएगा लेकिन ये बहुत बड़ा चमा का सबसे बड़ा रूप यह है इसके साथ आप देखो गए चमा के कही और समनंतर मद्दम चलते है है । हमादान के और कई समनांतर मद्यम चलते हैं। और समनांतर मद्यम क्या है? लगु कुरण, क्मूटेशन लगु करण यह कम्मुटेशन अब लगु करण क्या है कम्मुटेशन क्या है लगु करण का सीधा सा मतलब है किसी विक्त की मिर्द दिर्ण की सजा को आज यह वन कारावा से मतल देना किसी विक्त की मिर्द दिर्ण की सजा को आज यह वन कारावास में तो सजा की मात्रा में गुनात्मत चेंज हो जाता है कम्मुटेशन लगु करण यह बात दिहान मिर्ट ने के अब आप आप आओगे इसे च्छमा का रूप अनिक होता है जाँ जाएगा जाएगा अब जो आपवादी केस हो बड़ा जगन्या पराद रौद आड़ दिया जाएगा आप देखो गें लग करन में क्या हो रहा है ग्तिक को आरोब समें तो नहीं और नहीं शrem हो क्या रहा है कि ढदा कि अजजीवन कारावास का मतलफ है कि जीवन में रहना अज़ीवन जीवन कारावास कान्व हुटा हुटा है जब अज़ीवन होता है जब तक जीवन नहीं है जब तक मल आधम -, महराद में 16 साल केocused ह полож in the कि बाद 14-65 साल के बाद किसी वेक्त को जील ने रखना थो जील के सरकार दोने बोज है और उसके बाद वेक्ति खुद ही रिलाइस कर लेता है कि या रगलती हुई कि उच हमा देने का उद्देश दूस्तों यह नहीं है कि हम किसी वेक्ति को प्रताडित करें कि जील में रहने वाले वेक्तिकेवी जीवन का दिकार है वाद्यम्रित घरिमा का दिकार उसका भी है और सचमान दिकार वजमाना है मानव दिकार के जमाने में तो यह बात चल गई हमारे हां देखो दोस्तों अभी भी मृत दंड देने का बड़ा ही आदिम कालिन तरीका है है जाओ तो फासी का पहनदा बना जाता है उस पर आपने लटकाया जाता है यह सबसे आमानवी तरीका है इस तरीके से हमें दंड देने के प्रारू को बदलना चाहिए हमें यह दंड नहीं देना चाहिए है जैसा पश्मी देशों में कई बारी आप अपनाए गया है इंजेक्शन दे देता है फुली मार देता है यह मर्द दंड के थोड़ा सॉफ्ट तरीके है हमारे हैं तो बात की जा रही है यह दंड को जेल ऐसा यातना गरी नहीं होना चाहिए सुधार गरी होना चाहिए अरे जेल के बाद जब आदमी बाहर चुटेग तो समाज में तो आएगा और हमारे हाथ यह हो जाता है जेल से आदमी शोड़ता है तो भी हैंसक अपरादी बन करता है तो लगवर्ण का मतलब है मृत दंड किस जाको अजीवन कारावास में बदल देना यह अपने आप में एक माफी है नीसरा है रिमीसन रिमीसन का मतलब कह लीजिए कि अरिहार कह लीजिए या विराम रिमीसन का मतलब होता है विराम यह हिंदी में अलग-अलग अनुबाद भी होते रहते हैं अब विराम का मतलब होता है दोस्तों के मिर्थदर्ण कि आजिवन नहेकर और म्हास मदलना, यह साजा में गुणात्मक कमी है. अच्छे, गुणात्मक कमी की मतल़ होता है, दोस्तों, दूतु का दही बंजाना भूणतार दोप्रकार का होता है मात्रात्मक दूसरा गुणात्मक अच्छा, अच्छा विक्ति में भी लंबाई बढ़ रहे हैं तो मात्रात्म परिवर्तन का मतलब क्या होता है कि कि किसी को विक्ति को पंद्रस दस वर्स की सजा है दस वर्स की सजा को पंच वर्स कर देना यह क्या है सजा की मत्रग हटाई गई यह सजा के परिवर्तन क्या है मात्रा का परिवर्तन है यह सजा में Quantitative परिवर्तन है नहांदा का परिवर्तन है तस वर्स के सजा को खटा पांच वर्स गई दिया है मिर्त दर्ण के सजा को खटाकर आज जीवन करावास में बदल दिया गए यह क्या है क्योंकि सजा करिक्टर ही बदल जा रहा है और तीसरा, ये भी छमा का रूप है, छमा का पहला सबसे बड़ा रूप है, और आपको बता देख किसी भी छमा के अल रूप में वक्ति आरोप से मुखत नहीं होता है, वह आरोप ही हमेशा रहेगा, सब हएक रूप में उसको छमा देदी के गलग मुद्द है, अब अगला अगला चौथा कौन सा है, चौथा रिस्पाइट, रिस्पाइट का पहले जी अच्छा, रिमिशन का मतलब परिहार, और फिर विराम, विराम का मतलब होता है, रिस्पाइट, और रिस्पाइट का मतलब होता है, विराम स्पायट का मतलब यह हो गया कि विस्यास परिस्यद को देखती हुए कि बांत धेहन में रखनकी है ये से लोब दिद चाहर में आए गए अबल माहिलागर होती है Solar S Import कि मिलत परिस्यद को किसी अशान गया व्यमारी हो गया एक हएछ था स्विद Circerta Mia कि अब याद रखो दोस्तों बीमार आत्मी को नहीं मारा जाता है दोहरा दंड कैसे दिया जाएगा अब विसेश परिश्थित होनी चाहिए और विसेश अगर परिश्थिती है तो सजा में मात्रात्म गुणात्म कोई भी चेंज हो सकता है किसे कदर रिस्पाइट सजा को मात्रात्म गुणात्म गुणात्म में भी कटा जा सकता है और सजा को गुणात्म गुणात्म में भी कटा जा सकता है इसे बिस्पाइट का नाम देते हैं अब मालो लोग कोई विम्मार हो गया कोई महिला गृर्वती देना प시면 के बच्चे को ठोड़े और लास्ट में लास्ट में है प्रविलंबन अब आप जानते हो कि कि किसी को दंडे मिल गया तो छमा के लिए राश्पतिक पास हम अप्लिकेशन देंगे इस अप्लिकेशन को प्रार्थना पत्र को याचिका भी कह सकते हैं अब राश्पतिक पास अप्लिकेशन देंगे याचिका देंगे राश्पतिस में नड़े करेगा अब सवाल है कि हमारी याचिका देने में और राश्पतिके नड़े में समय तो लगेगा अच्छा अनुचे बात्तर में लिखाई नहीं गया राश्टपती अपने इनड़े कितने दिन में दीगा अबर ये सम्मिधार इन बाताओना ज्यादा तर सोर पे समय का उलेक नहीं किया तो निलंबर का मतलब है ये केवल मिर्ट दंड के मामले में लागू होता है क्यों अब किसी की मिर्ट दंड की याची का यानि प्राथना पत्र राश्टपती के पास लंबित है तो जब तक राश्ट्रपती अपना इस पर निरड़े नहीं करेगा त service और जरो रिखन इंद यानि प्रभी लम्र का मतलब क्या है? मृत दंड ये छमा क्या है? क्योंकि दंड की क्रियानवन को स्थगित कर देना बात ध्यान लखने की है दंड खतम नहीं कर देना क्रियानवन स्थगित कर देना सस्पेंशन कर देना इसका मतलब है कि अगर वेक्ति को ये कह दिया गया कि 10 अप्रेल को असी किस जा दी जाएगी, विकिर उसने 8 अप्रेल को राश्पति को चिट्टी लिख दी, 10 अप्रेल की उसकी मृद्ट्र की सिजा को नलमिट कर दीया जाएगा, और ये कहा जाएगा कि भाई, जब तक राश्पति माहोदे अप्ना नीलड़े न करें, तब इतुक इसक पर कोई कारिवाही नहीं किजाएगी, नहीं कियाएगी, यह है च्रमादान के पानस तरीके, यह दोस्तों यहीं आपको बतादें यही श्मादान की सक्ति राजपाल के बाते हैं यही पास तरीके हैं अब देखो राश्पति राजपाल में कम परिजिंट करने फिर आगे बढ़े जो प्रकार राश्पति के बास हैं वही श्मादान के पांच प्रकार रजपल के पास है अब इंटरस्टिंग बात होगी अब श्मादान के प्रकार दोनों के पास है एक खास बात किया है कि राश्ट्रपती राश्ट्रपती शमादान के मामले में प्रितु दंड के राप्त व्यक्ति को राप्त व्यक्ति को शमा ने सकता है लेकिन राज्यपाल क्या करेगा राज्यपाल मिर्ट दंड प्राट व्यक्ति की शमा का लगुकर्ण कर सकता है शमा नहीं कर सकता है मिर्ट दंड प्राट व्यक्ति का की शमा का लगुकर्ण कर देगा है मुर्द दर्ण को आजीवन कारावास मदल देगा, मुर्द दर्ण प्राप्वक्त को पूनतर शर्मा करने का अधिकार उसको नहीं होगा, तो ऐसा इसलिए किया गया है, राश्पती बड़ा अधिकार उसके बड़ी शक्ति होनी चीए, बाकिस के पीशे ऐसा नहीं कि संग सूची के विशे पर चमादान देता है, तो राश्ट्री सुरक्षा, इसका मतलब है, बड़ मार्शल हमारे एक नयाले है, सेन नयाले, सेन नयाले के निरडे, सेन नयाले के दंड को भी राश्पती चमादे सकता है, राजजिपाल को ऐसी कोई शक्ति नहीं है, तो सेन और पर आरोप था, तो रुधे अज कि वो होच्तल में इस होटल में किसी महिला से मिल रहे थे, जो सेना की नहीं थी इसका मतलग है किसी सेनाधी करें कि दौरह इस ही महिला जा जा Proseक्शा का उलंगन है तो कोर्ट मार्शल क्यों चलता है क्योंकि किसी विक्ति ने सेना और अनुसार्शन के नियमों का उलंगन किया कोर्ट मार्शल अपराद के लिए नहीं चलता अपराद के लिए तो हमारी सामान नयाले है कि कूले मार्शनल इसले होता है कि सेना में गया को उसे कह दिया गया एक अधुमती नहीं मिलेकी जवरशीब आख लाय रहता है ज़से रहता है अगर कोई अगर में रिटार्ड फोजी हो और देखो, वो सुबोट के चार बजे उठके घर खटा देता है और अश्या लए निक तक कह रहा है तो आज रहा है कामडिंग कर रहा है घर में अभी कमांडिंग कर रहा है, अदेश दे रहा है तो राजिपल की बात है, अब सवाल है इतनी बात तो सम्मिदान में लिक दी गई, अब सवाल है छमादान की प्रक्रिया में कैसे आज क्या दी जाएगी, छमादान में राश्पती कैसे काम करेगा, इस सारी बात इस सम्मिदान में है नहीं, तो आप जानते हैं दोस्तों जो बास्ता मेराई में नहीं है उ प्लारीफाई करने के लिएंए दोचीज़ों का सार्रह लें अर लेके-भी ळुभ गश्म? अब ज़र देखो वहम ब्योगारिक मुद्दे पर आजए इतनी बातों सम्मिदान में हैं अब हम बेवारिक मुद्धे पर कैसे हैं जो बेवारिक मुद्धा ये है शमादान से समभन जो बेवारिक मुद्धा है पहला मुद्धा ये है कि चमादान से समझ जो विवारिक मुद्दा है पहला मुद्दा यह है कि राष्टपती को अगर चमादान की शक्ति है राष्टपती उगर चमादान की सक्ति है तो बात ध्यान में रखने की है यह राष्टपती के चमादान की शक्ति विवेका धिन सक्ति है कि यहां वीवेका जहें का मदभ लगए हैं है कि वह लेकिन रिखने कि ख्रमादान के स्वक्ति गष्ण कर लेकिन धै की विखेदि यह ने 180 में तुच्छ तमन चलए ने मारु राम वादी में कहा है मारु राम वादी में दियान देने के बात है आप को बिसां कि यह क्या मतलब है यह दुन तो गिरौळा भासी है इन बार करो राश्ट्रपती की चमादान शक्तिया भी विकादीन है आरी फिर आप कहाया हो लाजपति मंतरी पारिष्ट क के सुला रिषा माम करें एक उसका विभे कैसा हमोस्तमर सब्मानि दयारी बनां घाल नहीं है कि दो करेमें ह। तो राश्रती वोर्ण नाराज हो सकते हैं। तो राश्रती बहुत हम दर्दी रखें किसी बेक्ति के प्रोज़िती है, वहाँ राश्रती वक्तिय दूस्तों को भी दर्धान के जगन्या परादिकए है। आजमायन कादू सुछ रही। बेसे नमक्रणरप भी हो जाते है। बिक्तित कि राश्पत्य क्यों नहीं Henan में नियाल और नियाले के नियाना शक्ति है। राश। बेसे रही नियाले के नियाले के नियर्डे से तो तक हो सकता है वस्य बात नियार रखने की है कि कादियन का मतलब यह नहीं है कि राश्पती जू चाहिए को कर लेगा राश्पती का निर्ड़े नियाएक निर्ड़े से अलग हो सकता है यह बात बहुत जरूरी है यह बात बड़ी महत्पून है कि राश्पती का निर्ड़े नियाएक निर्ड़े से अलग हो सकता है और यह इस तवी नहीं अग्युण नियाएक निर्ड़े के विलकुल बार-बरावरक तो चाहा मादन का मतलब भी खतम हो गया और हैंयह और हक्रिकत में होधिको चमादन आता है रोफ इ Prob critic शेंट के पास च्ट्ष पती को चत्थी भीज़ देता है बिलिकर स्टमादन के परकता है इसलिए ये सबाल नहीं होना चाहिए क्या राश्पती बिना मंत्री परिश्ट की सला से चमा कर देगा संबैदाने किस्ति यही है अच्छा दूसरी बात है अब ठीक है अगर राश्पती इच हमादान की श्रक्ति का प्रियुक करेगा कि अच्छादान के सिमयुक किया है का कोई सुमयुक है और जे मन्त्री परिश्ट्ट कर रहा है तो आप जानते हो मन्त्री परिश्ट्ट काई बारे मामला गरवड़ा सकते हैं अच्छा हमारी हां तो दोसों कई बार वेक्ति भी इस कई में स्यूज कर देते हैं नेरे भी आ मामले में बड़ा इंट्रस्टिंग मामला आया था चार वेक्तियों को पहली बारे साने अलेक सामें मसला फसा चार वेक्ति को एक ही आरोप इमृत दिया गया अब सवाल है कि चार वेक्ति अपनी चामाही आज कि अलग अलग नेए या एक ही सात दें की बड़ा किछीदा मसलwand फसाओ овर्ट उर्वार हम इसका में उस्योज कर देते हैं और इहींच कि समय सीमा का कोई उलेख नहीं है तो उसमें हुआ क्या अब दिखिए गडबंदन सरकार में खास तोर फर 89 से 2014 तक शेत्रिजन थे तो अब तमिल नारुट ने कहा कि वह तमिलों को द्रणना दिया जाए पंजाब लोगन कहा इनको द्रणना दिया जाए तो इसका बड़ा रा प्राथ हो गई और यह खुद नियालेन दिया था और इसमें सबसे बड़ा फेमस केस था पेरारी विलन का जीवराजी गांदी घत्या में आरूपी था तो अब यह हुआ था भी 10 वर्स तक इनके बारे में 10 वर्स तक राश्पती ने कोई निरड़े नहीं किया था एक दसक अब दिवराश्पती निरड़े का मतलब है कि हाया ना पूरी का जित्ते है और अजीव से कंडिशन हो गई अब दिवराश्पती ही निरड़े नहीं कर रहा है दोस्तों अब आजीव समाम ला गया पर इसमें नयायपालिका को अस्तक्षिप करना पड़ गया इसे जरत होच कि दो निरड़े बड़े मात पूर्ण आए यहां पे जो आया मामला वह है शत्रुम्न चौहानबाद आया वर्स 2014 में जिसने बात कही है जिसने बात कही है अगर किसी व्यक्ति के मर्द्रण की सेजा को निरधारित करने में अन्यवश्यक विलंब किया लिया हो जिसके कोई व्याख्या न हो पाए जो आविश्लेश्णी हो आव्याख्याईत हो इसके कारण है उच्छा दम्यालने क्या किया मर्द्रण प्राप्ति व्यक्ति की सेजा को मिर्द्रण प्राप्ति व्यक्ति की सेजा को लगुकरन करते हुए आजीवन कारावास में बदल दिया यह लिए तनिdar प्राप्ति व्यक्ति की सेजा को आजीवन कारावास में बदल दिया यह बड़ा इंटरस्थिंग पार्ट था यह हैराने के बाद फिर नियाएपाली का इह लाद कर रहा है इसवान कर रहे हैं ज़ान कर रहे हैं इसलिए और तक श्यामा कर रहे Porsche रही है और दस साल तक नेड़े ना करने का मतलब विक्ति को रोजोज मारना, दस साल तक आप उसको दोरार दंदे रहे हो, इसलिए राश्पती ने कहा कि अब हम इसको च्छमादान को आज एमन कहरावा से मदल दे रहे हैं, और बाकी फिर और राजनती हो गई, तो तमिल्नाडू के काम करी दिया है, तो जेल से फिरी तरो, छोड़ो इसको दिल से, दोस्तों ये तो बड़ी राज्तिक प्रतिसपरता है, इसका मतलब श्मा का प्रियोग की नादार पे होना चाहिए, संविदान में तरह लिखा गया है, इन दोस्तों श्मादान का प्रियोग तो जाद भी ध आज के बलाई मैसा हो, छमा का प्रियोग किया जा सकता है, यदि वक्ति अकेला परिवार का भर पोर्शन करने बाला हो, एकता खंद अब लिए जरूरी हो, ऐसे आधार श्मादान के लिए उसके हो सकते है, अब ये तो नहीं कि वक्त तमिल है, या कस्मीरी है, या हिंदी है या उडिया है, यहां दे पॉलिटिक्स होई, इसे उच्छे तम नहीं ने क्या किया, कि ऐसे वक्तियों कि शिजा का लेवर्ण कर दिया, और बात में पिरारी वर्ण को छोड़ दिया गया, तो सत्रुगन चाहान ने बड़ी इंटरस्टिंग बात कह दी, उच्छे तम ने इंटिवीदिया उच्छे तम ने माफ कर दिया, उच्छे तम ने रिकवाना इस लिए पड़ा कि इसकारी पाली का कामी नहीं कर रही है, तो दोस्तों एक बार खास तो होगे दिखेंगे, यहां बड़ा पेचीदा मसला है, कई बार सरकार यह कहती है कि नहले क्यों करता है, नहले ने, बता हो, इलेक्शन कमिशन के अपाइंटमेंट का दिकार नहले को है, नही दिस्वों का अपाइंटमेंट नहले करेगी, कई बार सरकार का रूप होता है, कि नहले वार काम शीन रही है, यहां तो ऐसा देखता है, कि नहले खुद चाहता है, सरकार खुद चाहती एक सरकार को बूट लेना है किसी नारजा नहीं करना चाहती और जिब नियाले कोई बात करें तो नियाले तुछ ना रड़ता नहीं है अब यह पड़ी आजा अजीव सी बात है चित भी अपनी पट भी अपनी तुमारे हाँ पॉलिटीशन के बार आमना गरवडा देता है तो अगर राश्च्पती किसी को चमादान दे सकता है तो राश्च्पती के चमादान की याचिका मनमानी हो जाएगी इस बात को यह राश राश्पती को चमादान दिया गया इस बात को पूरू सुधार किस्ता तुमकंस में यह राश्पती के चमाद्ण की सकतिया números संबैद्धणר नहीं किसे लिए इसका प्रयोंग तार्किक होना चाहिए मनमानीं नहीं और यह लाश्फती इसका मतलब है अगर तार्किक नहीं ह तो नियाले इसका पुनरावलो करता है इसे दोस्तों नियाली के अब शक्ता पढ़ती है वेधी संभीधान की व्यक्षा करें तो नियाले चाहिए ये फिर तो जो मर्जियो ऐसे काम करतेगा इसलिए इराश्पती की संभीधानिक अगर राश्पती नहीं है जब दिया पर दिया जा रहा है तो मनमानी रूप में अचाही बात क्यों जरूरी है जमादान देने के लिए पहले रिपोर्टो मांगते हैं जिस जियल में वेकर बंद है वाकई जकता है। ऑफिद के लिखित रिपोर्ट वैश्यच वासरां पर दिख को अचब लिका करोका है। परिष्टिया ऐसी हो जाती है कि अच्छे सच्छा इविक्ति में विविखो बैठता है अप्राद हो जाता है तो छमा का पूरा प्रावधार शिर्ट रखागे कि ऐसे इविक्ति को बाहर किया जाए समाज के मुख्यधार में जोड़ा जाए इसका यह मतलब नहीं कि अगर इ रटना है बदल दगती है अभी अपने सुनां गुजराद के गुजराद के कुछ लोगों को चमाया दे च्छमादान का इसा कौन से दिया गया गया और वो बुद्राव संपरदाई दंगेगारों की थी उसमें क्या हुआ हुआ रिमीसन दिया गया उनको कौन सा चमाया दा वाले को शमा के से दिया सकता है उख खास तोर आप जानते हो गुजरात की बात आती है दोस्ता मोधी सरकार पर हमला करने वह भारा है मिल लग गए तो मालॐन आपालिका में गया हुआ है इसका मतलब है बाकाइदा मिर्त कोई भी शमादान के मामले में आपालिका की शक्ती न विधाईश हो गया, कारिपाली के हो गया, नाइक हो गया, अब एक सक्ती में और देखनी है, वह आपातकालिन, वह सक्ती आपातकालिन, लेकिन बच्छों कल्ब, आज के लिए पिनाइक, मुश्क्राइब